दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, 19 जून के बाद कभी भी जारी किए जा सकते हैं मैट्रिक और इंटर का रिजल्ट। बड़ी खबर है, जैक की ओर से 10वीं और 12वीं की बोर्ड के रिजल्ट जल्द घोषित किए जाने की संभावना है। खबरों को माने तो झारखंड एकेडमिक काउंसिल यानी जैक ने 10वीं बोर्ड के रिजल्ट 19 जून के बाद कभी भी घोषित किए जा सकते हैं। हालांकि रिजल्ट घोषित किए जाने की तारीख संबंधी ऑफिशियल घोषणा अब तक नहीं हुई है। खबरों को माने तो जैक कक्षा 10वीं 2022 और जैक कक्षा 12वीं 2022 के रिजल्ट जल्द ही घोषित किए जाएंगे। बड़ी खबर है, झारखंड में 20 जून तक होगी झमाझम बारिश। झारखंड के अधिकांश जिलों में 20 जून तक झमाझम बारिश का पूर्वानुमान है। वहीं कई शहरों में वज्रपात और तेज हवाओं को लेकर येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। ऐसे मौसम विभाग ने 21 जून तक वज्रपात के दौरान लोगों को पेड़ के नीचे खड़ा होने से साफ तौर पर मना किया है। मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में वज्रपात कहर बन रहा है। अब तक झारखंड में लगभग 2 दर्जन से अधिक लोगों की मौत वज्रपात के कारण हो गई है। बेहद बड़ी खबर है, 1 जुलाई से सिंगल यूज प्लास्टिक का नहीं कर पाएंगे इस्तेमाल। जी हां, बेहद बड़ी खबर है। देश में सिंगल यूज प्लास्टिक के खिलाफ सरकार ने एक्शन प्लान तैयार कर लिया है। सिंगल यूज प्लास्टिक को बैन करने के लिए केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड यानी सीपीसीबी ने कड़ा नियम बनाया है। सीपीसीबी ने साफ तौर पर कहा है कि 1 जुलाई से अगर कोई सिंगल यूज प्लास्टिक की बिक्री करता है या इस्तेमाल करता है तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। सीपीसीबी ने सिंगल यूज प्लास्टिक की लिस्ट भी जारी की है, जो 1 जुलाई से पूरी तरह बैन है। इन सभी प्रोडक्ट्स के अल्टरनेटिव के लिए 200 कंपनियां प्रोडक्ट बना रही हैं। इसके लिए उन्हें लाइसेंस रिन्यू कराने की जरूरत नहीं है। विरोध के बीच केंद्र का एक और बड़ा फैसला, अग्निवीरों को रक्षा मंत्रालय में भी मिलेगा 10% आरक्षण। देश भर में जारी विरोध प्रदर्शन के बीच अब रक्षा मंत्रालय ने भी अग्निवीरों को लेकर बड़ा ऐलान किया है। रक्षा मंत्रालय ने अपने मंत्रालय के तहत होने वाली भर्तियों में अग्निवीरों को 10% आरक्षण देने का ऐलान किया है। रक्षा मंत्रालय ने ट्वीट कर इस फैसले की जानकारी दी है। रक्षा मंत्रालय की ओर से किए गए ट्वीट में ये कहा गया है कि मंत्रालय की भर्तियों में अग्निवीरों के लिए 10% आरक्षण के प्रस्ताव को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने मंजूरी दे दी है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की ओर से मंजूरी मिलने के बाद अब जरूरी संशोधन किए जाएंगे। इसके बाद ये फैसला लागू हो जाएगा।
बड़ी खबर है, झारखंड में 19 जून को होगी झारखंड पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा। झारखंड पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा 19 जून को झारखंड की राजधानी रांची के विभिन्न परीक्षा केंद्र में आयोजित होगी। इस परीक्षा को लेकर झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परिषद ने तैयारी पूरी कर ली है। खबरों को माने तो 4000 परीक्षार्थी इस परीक्षा में शामिल होंगे। झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परिषद की आधिकारिक वेबसाइट www.jceceb.jharkhand.gov.in से अभ्यर्थी अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। अभ्यर्थियों के लिए निर्देश जारी हुआ है कि एडमिट कार्ड को लेमिनेशन न करें। वहीं अगर एडमिट कार्ड में कुछ भी त्रुटि हो तो इसके लिए झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद को आवेदन देकर उसमें सुधार कराया जा सकता है। बड़ी खबर है, सीएम हेमंत सोरेन ने कहा, झारखंड की जेलों में बंद एससी एसटी कैदियों के मामले की हो जांच। बड़ी खबर है, झारखंड के मुख्यमंत्री श्री हेमंत सोरेन ने कहा कि झारखंड के जेलों में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के साथ अल्पसंख्यक कैदियों की संख्या ज्यादा है। इनमें ज्यादातर मामले अंडर ट्रायल हैं। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के कैदियों से जुड़े मामले की विशेष तौर पर तहकीकात की जानी चाहिए और अदालतों से इनके मामलों के निष्पादन की प्रक्रिया जल्द से जल्द पूरी की जानी चाहिए। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने प्रोजेक्ट भवन में कारा विभाग की अधिकारियों के साथ उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक की। उन्होंने स्पष्ट रूप से जेलों में बंद एसटी एससी कैदियों की पूरी तहकीकात करने का निर्देश दिया है। झारखंड सरकार का बड़ा फैसला, प्रतिबंधित हुआ पान मसाला। झारखंड में पान मसाला के 11 ब्रांडों पर प्रतिबंध लगाया गया है। शुक्रवार को झारखंड के मुख्यमंत्री श्री हेमंत सोरेन की अगुवाई वाली सरकार ने बड़ा निर्णय लेते हुए इन सभी पान मसाला ब्रांडों को एक साल के लिए और प्रतिबंधित कर दिया है। झारखंड सरकार ने 11 ब्रांड के पान मसाला पर प्रतिबंध एक साल के लिए और बढ़ा दिया है। झारखंड के विभिन्न जिलों से प्राप्त 41 पान मसाला के नमूनों की जांच में हानिकारक मैग्नीशियम कार्बोनेट पाए गए थे, जिसके बाद 8 मई 2020 को झारखंड में इनकी बिक्री पर एक साल के लिए रोक लगा दी गई थी। पिछले साल भी इस प्रतिबंध को एक वर्ष के लिए विस्तार दिया गया था। बड़ी खबर है, केंद्र सरकार बेचेगी सस्ता सोना, 20 जून से कर सकते हैं खरीदारी। केंद्र सरकार आपको बाजार से भी सस्ते में गोल्ड खरीदने का मौका दे रही है। सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम 2022-23 की पहली सीरीज के तहत सोना खरीद सकते हैं।
20 जून से यह मौका मिलेगा। सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड योजना 2022-23 की पहली सीरीज के लिए इश्यू प्राइस पाँच हजार इक्यानवे रुपये प्रति ग्राम तय किया गया है। आरबीआई ने इस बारे में जानकारी दी है। एसजीबी की यह सीरीज 20 जून से लेकर 24 जून तक ओपन रहेगी। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कहा कि स्वर्ण बॉन्ड योजना 2022-23 की दूसरी श्रृंखला आयोजन के लिए 22 से 26 अगस्त के दौरान उपलब्ध होगी। बता दें कि केंद्रीय बैंक भारत सरकार की ओर से यह बॉन्ड जारी करता है। बड़ी खबर है, झारखंड के सरकारी कर्मियों के लिए बड़ी सौगात, 26 जून को होगी पुरानी पेंशन योजना की घोषणा। बड़ी खबर है, झारखंड के मुख्यमंत्री श्री हेमंत सोरेन ने राज्य कर्मियों को पुरानी पेंशन योजना की सौगात देने का संकेत दिया है। उन्होंने ट्वीट कर कहा है कि पुरानी पेंशन योजना की बहाली के लिए सरकारी कर्मियों ने लंबा संघर्ष किया है, अब वादा निभाने का समय आ गया है। खबरों को माने तो 21 जून को कैबिनेट की बैठक में इसको मंजूरी मिलने की संभावना है। 26 जून को national movement for old pension scheme Jharkhand Ranchi के बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम में पेंशन जयघोष महासम्मेलन का आयोजन किया है। उसमें झारखंड के सीएम मुख्य अतिथि होंगे। इसमें पचास हजार कर्मियों के जुटने की संभावना है। संभावना जताई जा रही है कि 26 जून को ही मुख्यमंत्री ओल्ड पेंशन योजना कब से लागू होगी, इसकी घोषणा करेंगे। बड़ी खबर है, वोटर लिस्ट को आधार कार्ड से लिंक करना हुआ जरूरी। पैन कार्ड के साथ आधार को लिंक करना पहले ही जरूरी था, अब वोटर आईडी के साथ ही, जी हां, साथ भी आधार को लिंक करना जरूरी हो गया है। माना जा रहा है कि सरकार के इस फैसले से एक व्यक्ति का एक ही वोटर आईडी कार्ड रहेगा और जिन्होंने एक से अधिक वोटर आईडी कार्ड बना रखा है उसकी पहचान कर फर्जी कार्ड को खत्म करने में मदद मिलेगी। सरकार ने इस फैसले को लेकर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। कानून मंत्री ने एक चार्ट शेयर किया जिसमें लिखा है कि इलेक्टोरल रोल डाटा के आधार इकोसिस्टम के साथ लिंक किए जाने के बाद एक ही व्यक्ति द्वारा अलग-अलग स्थानों पर मल्टीपल वोटर, जी हाँ, मल्टीपल वोटर आईडी कार्ड बनाने पर रोक लगाने में मदद मिलेगी। कानून मंत्री ने कहा कि चुनावी प्रक्रिया में सुधार के लिए मोदी सरकार द्वारा उठाया गया ये ऐतिहासिक कदम है। बड़ी खबर है, देश में फिर बढ़े कोरोना के मामले, 24 घंटों में 13,000 से ज्यादा नए मामले। भारत में कोरोना वायरस तेजी से फैल रहा है। कोरोना की चौथी लहर की आशंका के बीच कई महीनों बाद एक ही दिन में 13,000 से अधिक नए मामले सामने आए हैं। स्वास्थ्य विभाग द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार पिछले 24 घंटे में तेरह हजार दो सौ नए संक्रमितों का पता चला है। ये जनवरी के बाद एक दिन में सबसे अधिक मामलों का, जी हाँ, केसों का मामला है। बीच कई चार पाँच महीने लगातार कोरोना के केस कम थे, लेकिन पिछले पंद्रह दिनों से कोरोना ने फिर से रफ्तार पकड़ ली है। भारत में पिछले 24 घंटों में 23 लोगों की मौत कोरोना के कारण से हुई है। इस समय सक्रिय मामलों की संख्या अड़सठ हजार को पार कर गई है। आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार मौजूदा समय में अड़सठ हजार एक सौ आठ संक्रमितों का इलाज चल रहा है। वहीं पिछले 24 घंटों में 8,148 लोग कोरोना से रिकवर भी हुए हैं। चिंता की बात यह है कि डेली पॉजिटिविटी दर लगातार बढ़ता जा रहा है। इस समय डेली पॉजिटिविटी दर बढ़कर दो दशमलव सात तीन प्रतिशत हो चुका है। बड़ी खबर है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस को भव्य बनाने की केंद्र सरकार की बड़ी तैयारी। हर साल 21 जून को मनाए जाने वाले अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस भव्य ऐतिहासिक हो, इसे लेकर केंद्र सरकार ने अपने सभी मंत्रियों को इसके लिए जिम्मेदारी सौंप दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सहित सभी 29 कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री अलग-अलग स्थानों पर मौजूद रहेंगे। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस को ऐतिहासिक बनाने के लिए केंद्र सरकार ने बड़े पैमाने पर तैयारी की है। इस बार योग दिवस पर खास तैयारी केंद्र सरकार की ओर से इसलिए भी की गई है कि कोरोना काल में दो वर्षों तक योग दिवस नहीं मनाया गया था। लिहाजा प्रधानमंत्री सहित सभी कैबिनेट मिनिस्टर योग दिवस के मौके पर देश के अलग-अलग स्थानों पर मौजूद रहेंगे, आम लोगों के साथ योग करेंगे। आज़ादी के पचहत्तरवें वर्ष के अवसर पर मनाए जा रहे अमृत महोत्सव के तहत केंद्र के पचहत्तर मंत्री देश के पचहत्तर महत्वपूर्ण स्थानों पर योग दिवस में भाग लेंगे। स्वयं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मैसूर में ऐतिहासिक मैसूर पैलेस मैदान में पंद्रह हजार लोगों के साथ योग करेंगे। बड़ी खबर है, इन पांच राज्यों के लिए मौसम विभाग ने जारी की बारिश की चेतावनी। देश के कई राज्य में मानसून की दस्तक शुरू हो गई है। इससे कई जगह बारिश से तापमान में गिरावट दर्ज की गई। मानसून की गतिविधियों को देखते हुए इस वर्ष अच्छे मानसून की उम्मीद की जा सकती है। इसी बीच मौसम विभाग ने पांच राज्य के लिए बारिश, आंधी और बिजली गिरने का अलर्ट दिया है। मौसम विभाग के अनुसार इस समय कई राज्यों में मानसून सिस्टम सक्रिय होने से कई राज्यों में भारी बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेंगी। मौसम विभाग ने जिन राज्यों में बारिश का अलर्ट किया है उनमें राजस्थान, हरियाणा, मध्य प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़ शामिल हैं।